नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Shiv में। अगर आप कॉल सेंटर में जॉब करने का सपना देखते हैं तो ये पोस्ट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें Delhi airport customer service agent recruitment 2022 की भर्ती का अनाउंसमेंट किया गया है। यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं और उसके बाद में हम इसकी नोटिफिकेशन के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो इसके लिए आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो फॉर्म है इसकी लास्ट डेट रखी गई है बाईस पाँच दो हज़ार बाईस, यानी कि बाईस मई तक आप इसको फिल कर सकते हैं और पेमेंट फीस की भी सेम डेट है बाईस मई दो हज़ार बाईस। एग्जाम डेट अभी पता नहीं चला है, नोटिफिकेशन सुन हो जाएगा, एडमिट कार्ड एग्जाम से आपके पहले आएगा। अगर बात करें यहाँ पे हम एप्लीकेशन फ़ीस की, तो आप देख सकते हैं कि अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको तीन सौ पचास रुपये, अगर आप एस सी एस टी में बिलोंग करते हैं तो भी आपको सेम फीस तीन सौ पचास रुपये ही पे करनी पड़ेगी। आपको ये चालान के माध्यम से कर सकते हो या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी भी तरीके से कर सकते हो। हम बात करते हैं इसमें एज लिमिट की, तो आपकी मिनिमम एज अठारह साल और मैक्सिमम तेईस साल के बीच में होनी चाहिए और जो भी छूट का प्रावधान है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हम जो ये जॉब है इसके लिए आपको क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। आपके पास टेन प्लस टू की डिग्री होनी चाहिए, मतलब आप अगर ट्वेल्थ पास हैं तो आप इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं और एग्ज़ाम पास करने के बाद में आप इस यहाँ पे पा सकते हैं एक अपनी जॉब। यहाँ पे टोटल पोस्ट की बात करें तो एक हज़ार नौ सौ पंचानवे यानी कि दस पंचानवे वैकेंसी आपकी हैं, जो कि काफ़ी संख्या में है। आप इसमें आराम से अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम सेंटर की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में भी है, एमपी, दिल्ली, झारखंड, मतलब काफ़ी स्टेट में इसका एग्जाम सेंटर भी बनाया गया है। अब इसकी हम नोटिफिकेशन को एक बार रीड आउट कर लेते हैं, आप लोगों को दिखा देते हैं। यहाँ से क्लिक here करेंगे, हिंदी वाले पे हमने क्लिक कर लिया है। I G I aviation service private limited, जैसा कि आप देख सकते हैं एक ये रजिस्टर्ड कंपनी है जो कि दिल्ली हवाई अड्डे पर प्रमुख विमानन सेवा प्रदाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोफाइल ग्राहक सेवा अभिकर्ता है, आपको कॉल सेंटर की यानी कि एजेंट रहोगे आप, और इसके लिए आपकी जो योग्यता है वो टेन प्लस टू और आपका जो वेतन है वो पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर के पच्चीस हज़ार के बीच में रहने वाला है। अठारह से तीस साल की एज और एक हज़ार पंचानवे सीटें हैं यहाँ पे। पुरुष और महिला दोनों आवेदन कर सकते हैं, फ्रेशर भी आवेदन कर सकते हैं। कोई एविएशन एयरलाइंस प्रमाण पत्र या डिप्लोमा की आवश्यकता आपको नहीं है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जो आपका एग्जाम होगा उसके बारे में। आपका इसमें एक लिखित पेपर होगा, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, जो कि जिसमें सामान्य जागरूकता यानी कि 25 जीएस से पूछे जाएंगे, विमानन ज्ञान आपका 25 अंक का होगा, अंग्रेजी का ज्ञान 25 और योग्यता योग्यता से आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनका टोटल टाइम आपका डेढ़ घंटे का रहेगा और 100 अंक का ये पेपर होगा। यहाँ पे और भी चीज़ें हम आपको डिटेल्स में बताए दे रहे हैं। लिखित परीक्षा में 100 वस्तुनिष्ठ यानी कि बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक एक अंक का होगा। अगर आप टिक नहीं करेंगे तो आपको कोई अंक नहीं दिया जाएगा। परीक्षा का स्तर केवल ट्वेल्थ के ग्रेड का होगा। परीक्षा बाईलिंगुअल होगी आपकी।
कोई नकारात्मक इसमें आपको मतलब निगेटिव मार्किंग नहीं है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरते समय आवेदक को अपनी पसंद के परीक्षा केंद्र को एक बार में ही सावधानी पूर्वक निर्णय लेना चाहिए, उसके बाद में आप उसमें चेंजेस नहीं कर सकते हैं। एक बार चुने गए परीक्षा केंद्र को किसी भी परिस्थिति में बदलना नहीं जाएगा, ये बिल्कुल सही बात है। IGI Aviation किसी भी केंद्र को रद्द करने का अधिकार सुरक्षित रखता है। उस केंद्र के उम्मीदवार को दूसरे केंद्र से उपस्थित होने के लिए कहता है। कंपनी किसी भी केंद्र के उम्मीदवार को परीक्षा देने के लिए किसी अन्य केंद्र में भेजने का अधिकार भी सुरक्षित रखती है। जैसे अगर कहीं पे ऐसा होता है कि पेपर लीक होने की संभावना है तो कंपनी के पास ये अथॉरिटी है, वो उस परीक्षा केंद्र को निरस्त करके जो भी वहाँ के कैंडिडेट हैं उनको दूसरी जगह भेज सकती है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ के परीक्षा केंद्र के बारे में बिहार और उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ सेंटर बने, आगरा, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, पटना, दरभंगा और मुजफ्फरनगर, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। ये देखो यहाँ पे सारे यहाँ पे जो भी स्टेट हैं लगभग हमारे मोस्टली स्टेट दिया हुआ है। यहाँ पे हम महत्वपूर्ण जानकारी की अगर दिनांक की बात करें तो आवेदन के पंजीकरण की शुरुआत जो पाँच जनवरी से हो चुकी थी, आवेदन के पंजीकरण की समाप्ति बाईस मई रखी गई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें आप ऑनलाइन कैसे करेंगे। आवेदन केवल आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करने के माध्यम से ही कर सकते हैं। किसी भी कॉलम में गलत जानकारी के कारण आवेदन पूरी तरह से खारिज हो सकता है। आपको हर चीज़ को स्पष्ट तरीके से करना है। आवेदन जमा करने से पहले उम्मीदवार को यह सुनिश्चित कर लेना है कि आवेदन का पूर्वावलोकन करना चाहिए कि उन्होंने सही जानकारी, विशेष रूप से ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और अपनी जो भी आपने पिक्चर अपलोड की है, ऑनलाइन आवेदन में केवल यह सुनिश्चित करने के बाद ही जमा किया जाना चाहिए। आवेदन पोर्टल पर पाँच एक बाईस से बाईस पाँच यानी कि बाईस तारीख मई की रात को ग्यारह बारह बजे तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि समय पर पंजीकरण करें, क्योंकि आवेदन पोर्टल अंतिम तिथि के दौरान संख्या आवेदन मतलब बढ़ जाते हैं तो साइट स्लो हो जाती है। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं वो उम्मीदवारों का सिलेक्शन कैसे किया जाएगा। एक उम्मीदवार को पहले एक लिखित परीक्षा से के लिए उपस्थित होना होगा। लिखित परीक्षा में अर्हता प्राप्त करने वाले उम्मीदवार में कंपनी के पंजीकृत कार्यालय में साक्षरता व्यक्ति के लिए व्यक्तिगत दौर के लिए उपस्थित होंगे। साक्षरता की तिथि समय का उल्लेख वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा, जिससे आप एग्जाम क्वालिफाई हो जाएंगे। लिखित परीक्षा और साक्षरता के व्यक्तिगत दौर के संयुक्त प्रदर्शन के आधार पर एक उम्मीदवार को अंतिम चयन के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। उनके चरित्र पूर्ववृत्त सत्यापन मेडिकल परीक्षण में समापन के अधीन होगा। ठीक है, बहुत अच्छी जॉब है, जो भी करना चाहें अगर कॉल सेंटर में तो उनके लिए बेहतर मौका है करने का। ठीक है, तो आप बाकी जानकारी यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। और अगर आपको ये मेरी पोस्ट अच्छी लगी है, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। हम फिर से मिलते हैं आपको इसी के साथ में इसका फॉर्म को कैसे फिल करना है, इन सब चीज़ों को अगले वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तब तक के लिए बाय बाय।